नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में। दोस्तों मेरा नाम है chandra prakash और आज की वीडियो में मैं आपको DELED 4th semester की जो क्लास है, ये आपकी सेकंड क्लास है। यहाँ करणी, करणीगत राशि, करणी चिन्ह तथा करणी का घातांक, इसको मैं पढ़ा रहा हूँ। आज के वीडियो में मैं आपको घातांक पढ़ाऊंगा। घातांक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे हर एक कॉन्सेप्ट को मैं बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आज हम लोग आज का आपका आप घातांक बताते हैं, क्योंकि का-, घातांक का कॉन्सेप्ट क्या है, क्योंकि कॉन्सेप्ट जब तक आप नहीं समझेंगे घातांक को नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि हर एक चीज होता है कॉन्सेप्ट, क्योंकि कॉन्सेप्ट is power. तो घातांक क्या होता है कि जैसे अगर मैं 1000 है, जैसे देखिए एक संख्या है आपकी 1000 है, अगर इसको मैं 10 के रूप में अगर तोड़ूं तो ऐसे इसको लिख सकता हूं 10 गुणित 10 गुणित 10 लिख सकता हूं। तो ये 10 के रूप में इसको हमने 3 बार गुणा किया है, 3 बार गुणा किया है, तो मैं इसके रूप में इसके 10 के घाते क्यूब के रूप में लिख सकता हूं, लिख सकता हूं, क्योंकि ये जो 3 दिखाता है कि 10 का गुणा कितनी बार हुआ है, 3 बार हुआ है। तो ये जो होता है, ये जो 10 होता है, ये इसका क्या होता है, आधार होता है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, आधार बोलते हैं। और ये जो 3 है ये है आपका घातांक, ये जो 3 है आपका घातांक है। ये बात समझ में आया? इसका मतलब ये है यदि कोई संख्या a है और इसका गुणा कितनी बार हुआ है, ऐसे n पदों तक हुआ है। क्या है, यदि कोई संख्या क्या है आपका a है और इसका गुणा क्या है n पदों तक हुआ है, तो इसको हम लोग a के पावर n के रूप में लिख सकते हैं, जहां ये a क्या, जहां ये a आपका क्या होगा, आपका आधार होगा, क्या होगा, आधार होगा, और n क्या होगा आपका घातांक होगा, क्या होगा, घातांक होगा। तो कुल मिलाकर के बड़ी संख्याओं को हम लोग क्या करते हैं, घातांक को घातांक के रूप में हम लोग उसको क्या करते हैं, छोटे के रूप में लिख देते हैं। जैसे अगर हम लिखें जैसे 27 है, क्या है आपका 27, आपको लिखेगा, अगर इसको मैं को घातांक के रूप में अगर लिखना हो तो इसको मैं किसको लिखूंगा, तो 27 का अगर मैं गुणनखंड करूं तो ऐसे होगा 3 गुणित 3 गुणित 3, 3 तरीके 9 तरीके 27। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं। देखिए इसका आधार ये क्या है तीनों का, इन तीनों का ये जो आधार है तो अगर सम-, सेम रहेगा तभी इसको हम पावर करेंगे। तो ये हो जाएगा 3 के घाते कितना है, 1 2 3, 3 बार गुणा किया है 3। समझ में आया?
और मैं आपको और अच्छी तरह से बताता हूं, जैसे दो गुणते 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 दो, ठीक है, इतनी बड़ी संख्या लिखी है। तो यहां इन सभी संख्याएं हैं, क्या है आधार इनका क्या है, दो है, क्या है, दो है। और इनका घातांक क्या है, तो इनको गिन लेंगे, देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, दो का घाते नौ, तो ये जो नौ है ये क्या है आपका घातांक है, क्या है, घातांक है। और ये जो दो है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, आधार बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आधार बोलते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आधार और घातांक क्या होता है। तो अब कभी भी क्वेश्चन दे देगा, लिख देगा ऐसे कि इसको घातांक के रूप में लिखिए, ये बात समझ में आया। तो या फिर अगर ऐसे दे देगा, जैसे दो, जैसे यहां पर आपका है, जैसे दो के घाते एन है, इसका क्या मतलब है कि दो जो संख्या है इसको अगर हम संक्षिप्त रूप में लिखें तो देखिए, अगर हम इसको लिख सकते हैं, देखिए दो गुणते दो गुणते दो गुणते दो, ऐसे डॉट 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 कितने एन पदों तक, क्योंकि दो का गुणा क्या किया है, दो आधार है और इसका गुणा कितनी बार हुआ है, एन पदों तक हुआ है। तो ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो आइए अब हम इस पर आधारित जो आपके प्रश्न हैं कुछ प्रश्नों को लेते हैं, उससे आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो आइए दोस्तों अब हम लोग इस क्वेश्चनों के जरिए घातांक को समझते हैं। ये क्वेश्चन है आपका कि 27 किस प्राकृतिक संख्या का घन है। ऐसे आपका प्रश्न पूछा जाता है परीक्षाओं में, एक आठ नंबर का बहुविकल्पी में भी पूछ सक-, पूछ सकता है या फिर डिस्क्रिप्टिव में भी पूछ सकता है। तो क्या लिखा है आपका, 27 की सं-, प्राकृतिक संख्या का घन है। तो 27 को हम लोग अगर लिखें, जैसे मैं बोल सकता हूं 3 का क्यूब है, तो भाई 3 का घन है, ये मैं बोल सकता हूं कि 27 क्या है, 3 का घन है। लेकिन यहां आपसे पूछ रहा है 27, तो उसको मैं पहले काटूंगा। देखिए 27 को मैं कट गया तो 2 से कटेगा नहीं भाई, विभाज्यता का नियम हमने आपको बता चुका है, देख लीजिएगा आप, <clears throat> DElEd 4th semester में मैंने बताया है। तो ये 3 से कटेगा, तो ये 9 त्रिक का 27, फिर 3 से कटेगा, 3 त्रिक का 9, फिर 3 से कटा 1। तो ये पूछा है कि 27 किस प्राकृतिक संख्या का घन है। तो देखिए अगर मैं यहां पर लिखिए 3 का गुणा कितनी बार होगा, 3 गुणते 3 गुणते 3, तो इसको मैं 3 का क्यूब कर सकता हूं। तो 3 का क्यूब, तो ये जो 3 है आपका ये आधार है और ये क्या है, घातांक है। तो क्यूब है, क्यूब मतलब घन। तो यहां पर आपसे पूछ रहा है 27 किस प्राकृतिक संख्या का घन है, तो 27 क्या है, 3 का क्यूब है। ये 3 क्या है आपस में अपने आप में एक प्राकृतिक संख्या है और 3 का क्यूब घन, 3 का घन कितना होता है, 27 होता है। तो ये बातें आपके समझ में आ गई होगी। लेकिन दूसरा जो क्वेश्चन है थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा समझने में आपको आएगा। जैसे कि 216 किस प्राकृतिक संख्या का घन है, ठीक है। तो 216 अगर मैं अगर लिखूं 216 तो भाई छछा के छत्तीस, छह के दो सौ सोलह, छह का क्यूब ये तो है, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि ये किसका घन है? तो सबसे पहले आप इसका क्या करेंगे, क्यूब कर देंगे। भाई इसको काटेंगे, दो से कट करते हैं तो आपका होगा 108, फिर दो से करेंगे तो आपका चौवन से कटेगा, फिर दो से कटेंगे तो आपका सत्ताईस कटेगा, फिर ती, तीन से कट करेंगे फिर नौ से कट जाएगा, फिर तीन से कट करेंगे तीन से, फिर तीन से कट करेंगे तो आपका, तो 216 को किसको, 216 को हम ऐसे लिख सकते हैं दो गुणते दो गुणते दो गुणते तीन गुणते तीन गुणते तीन, भाई लिख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि दो की दो, इसका आधार दो है और दो का है कितना, तीन है, तो इसको हम मैं दो का क्यूब लिख सकता हूं, दो का क्यूब लिख सकता हूं इंटू, ये देखिए आधार इन तीनों का तीन है तो इसको तीन का क्यूब लिख सकता हूं, भाई तीन का क्यूब लिख सकता हूं। और हमें पता करना है घन, तो देखिए अब हमने आपको बताया था ए इंटू बी फार्मूला है कि पावर एन बराबर होता है ए के पावर एन इंटू बी के पावर एन। तो यहां पर देखिए ठीक इसका उल्टा भी तो हो सकता है कि ए के पावर एन इंटू बी के पावर एन बराबर हो सकता है ए इंटू बी के पावर एन, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो यहां पर अगर देखा जाए तो देखिए पावर एन है, देखिए यहां दोनों का घात क्या है, समान है, तो मैं लिख इसको लिख सकता हूं दो इंटू तीन के घाते तीन, भाई क्यों भाई इसका भी तो ठीक विपरीत हो सकता है। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं सिक्स का क्यूब। अगर याद है तो सीधे मैं बोल सकता हूं कि ये किसका घन है, छह का घन है। लेकिन अगर आपको निकालना हो तो यहां निकाल लेंगे छह का क्यूब। तो ये जो है 216 किस प्राकृतिक संख्या का घन है, तो किसका है, छह का घन है। किसका है, छह का घन है। तो उम्मीद करता हूं ये जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूं अच्छी तरह से आपको समझ में आ रहा होगा। तो इस वीडियो को दोस्तों हम लोग यहीं पर रखते हैं। एक बात को ध्यान रखिएगा, वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, क्योंकि व्यूज बहुत कम लोग देख रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा लोग देखें। और हाँ, आपके को दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन है तो मैं हर एक मंडे को लाइव आऊंगा चार बजे या पांच बजे, टाइम आप बता दीजिएगा, मैं उस समय पे हर एक आपके प्रश्नों का उत्तर दूंगा। और जहां पर आपको समस्या होगी आप जरूर सोमवार को मंडे संडे को लाइव हो जाइएगा, मैं आपको हर एक चीजों का क्वेश्चन करूंगा। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको इन सभी इससे रिलेटेड जितनी भी प्रश्नावली क्वेश्चन है उन सभी क्वेश्चनों को सिर्फ एक वीडियो में सॉल्व कराऊंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी। और कोई भी क्वेश्चन हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसकी प्लेलिस्ट भी है, आप वन बाय वन करके वीडियो देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।